साबिर अली की आठ लोगों ने मिलकर हत्व कर दी इसकी आप तस्वीर देख रहे हैं ये CCTV पुटेज हैं पहले इन मरीजों ने हाथ पैर बाधा साबिर अली का यानि केरटेकर का फिर सभी मरी जोंने खत्या की और फराद में घटना दिवाली वाली रात की है बताई जा रहा है कि साबिर अली जब अपने कमरे में सोया था उसी वक्त आरोपियों ने पीछे के दर्वाजे से इंट्री ली हाट वो अंदर आए हाथ और पैर बाधा वो की तलाश के लिए पुलिस टीम गठीत कर दी और अभी तक का जो अपडेट है यानि 10 बजे तक का जो अपडेट है गाजियाबाद पुलिस के द्वारा अभी तक इनके बारे में कोई सुराग नहीं है इन सभी के घर के बाहर एक एक पुलिस पहनात कर दी गई है लेकिन हमारे केट टेकर हैं काउंसलर है आके उनके हाथ करवांद के उनका मटर करके यहां से पीछे आप देख रहे हैं इसमें से भाग गए इस सूचना पे केस रजिस्टर किया रहा है साई बाबाद थाने में और हमारी दो टीमें गठीत हो गई है जल्द उनको अरेस्ट कर लें इस परवत को देखने के लिए दूर दरास्त शधालू काफी तजाद में पहुंच रहे हैं यह मानता है कि गोवर्धन की पूजा करने से सारे कश्ट दूर हो जाते हैं दिवाली के अगले दिन गोवर्धन पूजा होती है लेकिन गोवर्धन परवत एक श्राप जिल रहा है इसके बारे में आगे बताएंगे लेकिन पहले बुलन शहर में गोवर्धन पूजा कियाई तस्वीरें देखी लोग उत्सा और धूमधाम से पूजा कर रहे हैं सदियों पुरानी अपनी परंपरा को निभाते हुए वारणसी के यदुवर्धन पूजा के अवसर पर सड़कों पर उत्रे और सोभायात्रा निकाली गाजे बाजे के साथ निकली सोभायात्रा में पाँचो पांडो भगवान शंकर देवी बारवती राधा क्रश्न सहीट दूसरे देवी देवताओं की जहाकी भी निकली इस सोभायात्रा में नौजवान यदुवंशियों के साथ ही छोटे बच्चों ने भी लट कला का अपना कोशल दिखाया गोवर्धन वो परवत है जिसको उंगली पर उठाकर भगवान क्रिश्न ने इंद्र के प्रकोप से गोकुल के लोगों को बचाया था कहा जाता है कि गोवर्धन परवत पांच हजार साल पहले कई हजार मीटर उचा था लेकिन अब ये परवत 30 मीटर तक ही रह गया है इसके पीछे का कारण है पुलत्स रिशी का श्राप दरसल एक बार पुलत्स रिशी गोवर्धन परवत की खुबसूरती से बहुत प्रवावित हो गए और वो इसे अपने साथ ले जाना चाहते थे रिशी पुलत्स की ऐसी च्छा जानकर गोवर्धन जी ने पुलत्स रिशी से कहा कि अगर आप मुझे अपने साथ ले जाना चाहते हैं तो ले जा सकते हैं लेकिन आपने अगर मुझे पहली बार जिस स्थान पर रख दिया मैं उसी स्थान पर स्थापित हो जाऊंगा गोवर्धन की इस बात को सुनकर रिशी पुलत्स सहमत हो गए लेकिन बीच रास्ते में जब पुलत्स रिशी की साथना का समय हुआ तो उन्होंने परवत को नीचे रख दिया उनके ऐसा करते ही गोवर्धन परवत वहीं स्थापित हो गए इसके बाद पुलत्स रिशी उसे हिला तक नहीं पाए और उन्हें भारी लगने लगा जिस से क्रोधित होकर पुलत्स रिशी ने गोवर्धन परवत को श्राप दिया कि वो हर दिन घटते चले जाएंगी काह ये भी जाता है कि गोवर्धन परवत हर दिन एक तिल के बराबर घटता है ब्यूरो रिपोर्ट भारत समाचार तो मतुरा के गोविन दरगर राके में एक क्यावन फिट का गिनिराच परवत बनाए गया एसी मानिता है कि गोवर्धन की पूजा करने से जो भी आपके कस्ट है वो सारे कस्ट दूर हो जाते है गोवर्धन की पूजा की आज धूम देखने को मिली एक क्यावन फिट लंबी गोवर्धन की प्रतिमा बनाएगी जिसकी तस्वीर आप लगातार देख रहे हैं एक क्यावन फिट का ये गिरी राज परवत है और ये गोवर्धन पूजा आखिरकार कैसे मनाए जाता है ये निश्चित तोर पर आप लोगों के मन में सवाल कौनता होगा या आप लोग जान भी रहे हैं भागवान स्रीकृष्ण ने घोवर्धन वास्तियों को इंद्रदेव के प्रकूप से बचाये था और जिस परवत को उठाये था वो गिरी राज परवत था और देखिये उसी की प्रतिमा बनाएगी ये क्यावन फिट लंबी आगे बढ़ेंगे वरानसी आपको लिए चलेंगे दिपावली की जगमगाहट के बाद भोलेनात की नगरी काशी के राजा बाबा विश्वनात और अनपूर्णा माता का अनकूट महुत्सों मनाये गया महुत्सों पर भक्तों की भारी भीर देखने को बिले काशी में भगवान शूँ और मा अनपूर्णा को 56 भोग लगाये गया पुराणों की माने तो आज के ही दिन भगवान शूँ ने मा अनपूर्णा से अपने भक्तों के लिए दिक्ष़ा भांगी थी और माता अनपूर्णा ने भगवान शुकु 56 बेंजनों का प्रसाद दिया था उसी समय से दिपावली के दूसरे दिन वारानस्ती के काशि विसनात मंदिर और अनपूर्णा मंदिर में इस उत्सो को धूमधाम से मनाया जाता है गुबर्धन परवत से यह महुस्तो शुरू हुआ है प्राचीन काल में यह महुस्तो शुरू हुआ तब से अभी तक मनाया जा रहा है क्या होता है इस दिन इसमें 56 बहु लगता है भगवान को यहां नपूर्णा जी विसना जी जितने भी यहां भी सिष्ट मंदिर है सबी मंदिनों में 56 बहु पनाया जाता है यहां आई मातारामी का खजान और यह थन दित्रल करती है उन्हीं के लिए दर्शन पंड माई माह है जो विद्धन से लेके आज ववर्धन की जाते दर्शन देती है उनके यह मैं दर्शन में आई हुआ तर प्रदेश के बुदेल वाले नृत को देख कर लोग दातों तले उंग्लिया दबाने पर बजबूर हो जाते हैं यह धंतेरस से लेकर भाईया दूच तक गाउगाउ घुंते हैं वीरस से भरे इस नृत को देखकर बच्चों से लेकर बुज़र्ग तक थिरकने पर बजबूर हो जाते हैं यह नृ बाजी सभी करते हैं और इसी दोरान आप भारत समाचार के जरीए डेपुटी चीफ मिनिस्टर दिने शर्मा को देख रहे हैं इन्होंने भी आज पतंग उडाई है अपने निजी आवास पर जमघट का आनंद लिया है डेपुटी चीफ मिनिस्टर ने पतनी संग पतंग उड आने में मस्रूफ रहे हैं डेपुटी चीफ मिनिस्टर ने जन संख्या नियंतर्ण कानून पर प्रदेश के अलप संख्यां कल्यान राज्यमंत्री मोसिन रजा ने क्या कुछ का कैसा ग्यान दिया वह आपको सुनाते हैं संसाधन जितने समाज के लिए है उससे जादा अगर संख्या हो रही है तो कहां से लाएंगे वो समाज का ही तो पार्ट होती है सरकार भी कोई समाज से अलग सरकार तो बंती नहीं समाज के लोग सरकार बनाते हैं तो इस तहा कि जो लोग टिपड़ी करते हैं, मौलाना लोग करते हैं तो उन्हें सोचना चाहिए कि आप दीन और दुनिया दोनों को लेकर साथ में चलेंगे, जब दो बच्चे होंगे हमारे कम छोड़ा परिवार होगा, तो संपन परिवार होगा धर्मनगरी चित्रकूट में दिपावली के एक दिन भात की रस्म है गधा मेला की, समझ रहे हैं गधे मेले की रस्म है इस मेले में गधों की बोली लगती है, मेले में भारी संख्या में गधों की खरीद फरोक्त होती है, यानि बेच जाते हैं और खरीदे जाते हैं धर्मनगरी में गधों का गजब मेला गधों की लाखों की लगती है बोली दूर दराज से आते हैं गधा व्यापारी धर्मनगरी चित्रकूट में हजारों की संख्या में गधों और खचरों का एतिहासिक मेला लगा है इस रस्म की शुरुआत मुगल शाशक औरंग्जेव ने की थी औरंग्जेव चित्रकूट के इसी मेले से अपनी सेना के बेड़े में गधों और खचरों को सामिल किया करता था तो यह अपने जानवरों को धन करते हैं व्यापारियों की माने तो दीपावली के मौके पर लगने वाले गधा मेले में गधों की अच्छी खासी कीमत लगती है गधा व्यापारी यहाँ दूर दूर से आते हैं व्यापारियों का मानना है कि आज के दिन ही क्रे विक्रे करने से लक्ष्मी आती है गधे मेले में पचास हजार से दो लाक रुपए तक के गधे बेचे और खरीदे जाते हैं गार्मिक नगरी चितरकूट के राम घाट पर मंदाकिनी नदी के किनारे कई प्रदेशों से व्यापारी गधे लेकर बेचने आते हैं इस मेले की सुरक्षा व्यवस्था की जिम्मेदारी प्रशाशन की होती है विनुत कुमार चितरकूट बहरत समाचार मद्यप्रदेश से जहासी आ रही एक कार आटो से टक्राकर पुल से नीचे पानी में किर गई कार में एक मासूम बच्चे समय चार लोग सबार थे इस्थाणी लोगों ने कारसवार सभी लोगों को पानी से बाहर निकाला सभी कारसवार उत्तरप्रदेश के उरई के रहने वाले हैं जालोन में उरई पढ़ता है वही के रहने वाले हैं सभी को इलाज के लिए औरचा के एक स्वास्त केंदर में एड्मिट करा दिया गया है आटो से टक्राकर कार पानी में गिर गई कार में मासूम समेत कुल चार लोग सवार थे यह देखी तस्वीरे आपको हम दिखा रहे है पूरी तरह से यह पहले अनियंत्री थुए उसके बाद पानी में गिर गई जो अगली सीट पर बठे थे सबसे पहले वो निकला है यह आप तस्वीर एक बार फिर से देखिए ऑटो की वज़ा से बचाने के चक्कर में यहाथ सा हुआ है यह कर यह गनीमत यह थी कि खड़की खुली थी स्कूटी और ऑटो बचाने के चक्कर में और कार की रफतर भी तेज थी रस्ता बहुत सक्रा है कारकिरत्तार जो इस्थानी लोग थे वो तुरंट अलर्ट हुए हैं ये भी गहनी मतली लेकिन आटो वाला सो भाग खड़ा हुआ आप देखिए उस आटो में शमता से ज्यादा लोग सवार थे और रुकने के बजाए आटो वहां से तुरंट निकल गई गोरकपुर में दिपोच्सो कारिक्रम के दौरान हाथसा हो गया सूरचकुन पोखरे के पानी में एक लड़की गिर गई SDRF और पुलिस लड़की को बचा लिया तिवारीपुर के सूरचकुन धाम का इमाम ना है लगनों में संदिक दू परिस्थितियों में युवक की मौत हुई है ससुराल पक्ष ने हत्या की आशंक का साहर की है पुलिस ने शो को कबजे मेले लिया है अंतीम संसकार के दौरान शो कबजे मेले लिया गया है जलती चिता को बुझा कर शो कबजे मेले लिया गया है संपत्ती के विवाद में खत्या का विन नगाए गाजि पूर्ताना सुरेतन का ये महामाना है कि हम लाग लाग रुप्रे का शैड़ पहल लाग अब है कि अ कर लो कर लोग में बेखख़ बदमासों ने धाबा मालिक की गोली मार कर रत्या कर दी बदमासों ने धाबे में गुसकर गोली मार कर धाबा मालिक को मौत के घाड उतर दिया वारदात को अंजाम देकर बदमास फरार होगे सुचना पर पहुची पुलिस ने शौकों कबजे में लेकर फॉरंसिक टीम से जात शुरू करा दी है तो टीम से लत है वाले ने वहार आट का इस हम काम लें माहर आई उसने कर दाया वो हमसे रोज लडता है रोज लडता है वहां को मामा मार डार है अपना जब रादमी को सने एक मार दिया जा कहरा तुझ कटोरा लेके भीग माखवाएंगे बूलने मगवादी हम से बड़ोदा ATM बॉक्स के चोरी होने के मामले में डी आई जी के पिसिंग ने मौके करने इरिक्षड किया इसके बाद ATM बॉक्स जहां फेका गया था उसे घटना इस्तल पर वहापर पहुचे और जाच किया इसके बाद डी आई जी कोटेवालि पहुचे वहापर बंद कमरे में S.P. समेथ जिले के पुलिस कर्मियों के साथ बादशीत की S.P. को नर्देश दिया कि वारदात का जल्द खुलासा करें जहासी में सत्ता के रशे में चूर एक पूर्ब मंत्री भाजपानेता के बेटे ने दिपावली पर पटाके की जगा बंदूख से फारी कि पूर्ब मंत्री रवेंड शुकला के बेटे निशानत ने ना सिर्फ फारिंग का वीडियो बनाया बलकि इसे अपने फेस्बूक पर शेयर किया सोशल मीडिया के निगरानी करने का दावा करने वाली उत्तर पूर्ब पूलिस ने भी भाजपानेता के बेटे पर कार्रवाई कर पाना इस समय किसी बड़ी चुनोती से कर दे लिए हापुड के थाना धावलाना शित्र के गाउ निधावली में एक दुकान का पुराना लेंटर तोड़ती वक्त बड़ा हाथसा हो गया यहाँ दुकान के लेंटर के महलबे में दो मजदूर दब गए जिसमें एक मजदूर की तड़ाप तड़ाप कर दरदनाक मौत हो गई जिफके दूसरा मजदूर जिन्दगी और मौत के बीच अभी भी जंग लड़ रहा है शामली के कहराना में चात्रा से छेड़ चाड़ के मामले में चाकू बाजी में घायल भाई की दिल्ली में मौत हो गई है मृतक ने बहन के साथ छड़खानी का विरोध किया था विरोध करने पर मन्चलों ने चात्रा के भाई को चाकू मारा सब्दर जंग अस्पिताल में चात्रा के भाई की मौत हो गई युवक की मौत से परजिनों में कोहरा मचा है लेकिन अब तक कुलिस के आद इस मामले में खाली है लखनों में पटाका जलाने को लेकर जमकर वाल हो गया दो पक्षो के बीच लोगों में जमकर वाल हुआ जमकर लाठी डंडे और तोड़फोड हुई है एक दूसरे की घर में घुसकर तोड़फोड के गई है सुचना पर मौके पर पहुंची पुलिस बल इंदिर नगर छ कर दो कि अज़िए लिए को आज ज़िए को आट कि अज़िए कि कुल्दीव सेंगर के छोटे भाई मनोज सेंगर का उन नौम एंदिम सज़कार किया गया कुल्दीव सेंगर ने कि भाई अतुल सिंगर ने मनोस सिंगर को मुखाग ने दी तालियों से गुँचता ये माहौल माकि के विधायक कुलदीप सिंगर के छोटे भाई मनोज सिंगर की अंतिम यात्रा का है जिन्दाबाद के ये नारे कुलदीप सिंगर के पैरोल पर जेल से बाहर आने की खुशी में कुल्दीप सेंगर के छोटे भाई की अंतिम यात्रा में ये समझ ही नहीं आया कि समर्थकों को सेंगर के बाहर आने की खुशी थी या भाई के असमय मृत्यु का दुख सेंगर माखी रेक कांट के आरोपी हैं बांगरमो के विधायक कुल्दीप सेंगर के छोटे भाई मनोच सेंगर का उननाव में अन्तिम संसकार किया गया सांसच साक्षी महराज विधायक बंबालाल दिवाकर ने मनोच सेंगर को सधान जली दी कुल्दीब सेंगर के छोटे भाई आतुल सेंगर ने मनुच सेंगर को मुखागनी दी विदायक कुल्दीब सेंगर रेप के मामले में दिल्ली जेल में बंद है और इस मामले में सुनवाई चल रही है वहीं अतुल सेंगर पीडिता के पिता की हत्या के मामले में लखनो जेल में है मनोच सेंगर पर भी रायबरेली एक्सिजेंट मामले में नामज़ मुकत्मा दर्ज था अन्तिम संसकार के प्रक्रिया के बाद सुरक्षा के बीच सेंगर बंधुओं को जेल भेज दिया गया अनुराज भारती, भारत समाचार, उन्नाओ अन्या पूलिस सीव पिलिस टीम पर हमला किया गया है रो ही चिंग के सब के पास इस बारे में पूरी जानकारी हैर वह आप सभी दर्शुकों जानकारी देने के यह हमारे साथ फोन लाईन पर शुड़ गये रोई बताईए पूरियत दर्शुकों ke places को अ ba वर्दी में चलती है और उसी तरीके से जब गाव में पहुची और एक घर में पहुची तो लोगों ने अपरार करता समझ लिया क्योंकि जिस अपरादी को यह दबोचने पहुची थे उसके पहुच चुके थे लेकिन यह जो अपरादी था उसकी साजिस्ता उसने कुछ बद से होती है जब अध़ आसप से जिले कि वर में दबेस्ट मारती है तो लोकल पुलिस को कौंफटेंस में नहीं लेति जब कि नियमे वहां पे सस्टी कारयाली या स्टी कारयाली में अप्रादी को स्चेद किया जाता है लेकिन पोलिस में एक बहुत बड़ा पेच्ट यह है कि जब किसी दूसरे जिले में करने परणे पहुंच जाते हैं तो वाँ कि लोकल पुलिस को सूचना दी जाती है तो इसमें से खॅर लिख हो जाती है बडमास भाग जाता है तो कहीं ने कहीं पुलिस की ये भी समझते हा होती है जिसके कारों लोकर पुलिस पे विश्वास नहीं करती है और इनी कारों इस तरह के घटनाएं अक्सर देखने को मिलती है जब दूसरे जिले में पुलिस जाती है तो अक्सर इस तरह की आपोड सेच्वेसन होती है आज भी इसा ही मामला था अलाकि बाद में इस्थानी पुलिस पहुंची लेकिन उसके बाद सारा खेल बिगर चुका था पुलिस पर पत्रा हुआ पुलिस को चोट लगी और यह स्थिटी देखने को मिल रही है बहुत शुक्री है रोहित सिंग इस पूरी जानकारी के लिए अपका आगे वड़ते दिवाली की मौके पर आतिस बाजी की बजा से कई शेहरों की हवा जहरी दी हो गई है एयर क्वालिटी इंडेक्स में यजापा हुआ है जिस पज़ा से लोगों को सास लेने में बहुत परेशानी उठानी पड़ रही है सुप्रीम कोट द्वारा तै की गई समय सीमा यानि की शाम 8 बजे से राद 10 बजे तक के बाद भी देर राद तक फोड़े गए पटाकों ने दिल्ली के साथ NCR के शेरों यानि की गुरुग्राम फरीदाबाद, नौएडा और गाजियाबाद के प्रदूशर में भी भारी जाफा किया है दिली के लोधी रोज इलाके में तो वायू गुर्वत्ता का इस सर पांसो को भी पार कर गया, जिससे बेहत खतरनाक श्रेणी में माना जाता है लक्ष्णवुहा पूड कानपुर के साथ साथ यूपी के भी कई जिलों में सास लेने में लोगों को मुश्किलों का सामना करना पड़ा वही दिल्ली में भी प्रदूशर से बुरा हाल है, देरात तक हुई आतिशबाजी की वज़े से हवा जहरीली हो चुकी है और दिल्ली के कई लाकों में एर कॉल्टी इंडेक्स 900 के पार दर्च हुआ दिल्ली में पटाखे छुडाने के लिए दिवाली में सुपिंग कोट की तरफ से दो घंटे का समय दिया गया था जिसकी आओ हेलना दिल्ली वालों ने जम करकी मालविया नगर, लाजपत नगर, कैलाश, हिल्स, बुराडी, जंगपुरा, शारदा, लक्षमी नगर, मयूर वियाद, सरीता वियाहर में लोगों ने तै दो घंटे के समय से जादा जो हैं वो पटाखे छुडा हैं और ग्रीन पटाखों के अलावा नॉर्मल पटाखे भी छुडाएं, सुप्रिंकोर्ट से सिर्फ ग्रीन पटाखे छुडाने की ही इजादत थी, उसके अलावा लोगों ने नॉर्मल पटाखे जो हैं वो भी जम के छुडाएं, जिसका असर आज सुबा देखने के मिला और परदूशन जो है वो बेहत गंबीर इस सिति में पहुचका है और दिल्ली वालों को कभी से रहात मिलेगी प्रवासी महासंग ने छट पूजा की तैरियां शुरू कर दिये, 30 ओक्टूबर से शुरू होने जा रहे, मौत्सों में मैथली ठाकूर और भोचपूरी सिनेमा, जगत के अरविंद अकेला कालू, गीतों से लोगों का वर रंजन करेंगे 30 ओक्टूबर को रंगा रंग कारिकरम होंगे तू, 2 और 3 ओमबर को सुर को अर्थ देने के लिए या 30,000 लोगों के लिए महा कुंड भी तैर किया जा रहा है 30 तारीकों जो छट महुत्सों का कारिकरम होने जा रहा है, इसमें भी लोगों को हम लोग एक ही स्वक्षता का संदिश दे रहे हैं कि जिस दिन हम लोग का छट पूजा होगा, दूसरे दिन एक दम हमारा जहां भी कारिकरम हो रहा है, वहां पर एक भी प्लास्टिक की थैली या या भी हमारे वज़ा से कोई पारगवरान को नुकसान नहों, यह हम लोग सभी अपने कारकरताओं के साथ में, कि इस जगह पे वो भी यहां पर पहुचे हुए हैं, जो परवासी महासंग है, उनके पतादिकारियों के साथ मीटिंग कर रहे हैं, किस तरीके का इंतिजाम रहेगा, तीस अक्टूबर को करेकरम शुरू होगा, और दो और तीन तारिक को जो सूरी देवता है, उनको अर्क दिया जाएगा तैयारिया काफी जादा मजबूत करी गई है, फिलहाल दिपावली के बाद अब तैयारी शुरू हुई है, चट पूजा की, अब लोगों को इंतिजार है कि जल्द से जल्द चट पूजा आए, और जो अपने पूरवजों से वो पूरवजों को लिए जो मानता है उनकी, और जिस तरीके से वो पूजा पाट करते हैं, उसको वो पूरा करें, कैमरा परसन साजित के साथ दानी शदीज भारस समचार नुएडा। जा कारे कर दो ये के लिया। दिवाली की शुब कामनाएदी, अधिकारी और कर्मचारियों को घर जाकर बदाएदी, चतूरत श्रड़ी कर्मचारियों को आस्ट पूजा प्रसाथ सिंग ने कपड़े वित्रीत किये, आवासी परिसर में रंगोली को भी उनने देखा, और सभी सिपाही चेन अनायक को अ झड़ आधी है, झाला प्रसाथ